आज Tadka With Style पे बन रहा है शाही malai kofta और इस मलाई कोफ्ते की खासियत ये है कि इसे हम बनाएंगे बिना किसी एफर्ट के फटाफट इंस्टेंट Recipe. ये आपके लिए आज Tadka With Style की तरफ से। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो फ्रेंड्स, malai kofta जब भी बनाने का ख्याल आता है तो लगता है कितना लंबा प्रोसेस है, कोफ्ते बनाएंगे फिर ग्रेवी को इतना पकाएंगे, तब कहीं जाकर इतनी मेहनत के बाद आपको malai kofta खाने को मिलता है और फिर भी यही सुनने को मिलता है कि रेस्टोरेंट जैसा स्वाद इसमें नहीं आया। तो उन सारी मुसीबतों से आज आपको मिलेगा छुटकारा। जी हाँ, हम आपके लिए लेकर आए हैं सुहाना का शाही malai kofta मिक्स और मैं भी फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ, उसका ट्रू रिव्यू आपको देंगे। तो चलिए सुहाना malai kofta से बनाते हैं इंस्टेंट malai kofta बिना किसी झंझट के। सो, यहाँ मेरे पास है सुहाना का शाही malai kofta मिक्स और इसकी सारी जानकारी मैं आपको दूंगी, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा। बहुत ही टेस्टी बनने वाली ये Recipe आज हम आपके लिए लेकर आए हैं और तारीफें तो आपको मिलने ही वाली है। तो देखिए, ये है शाही malai kofta मिक्स जिसमें सारे इंग्रेडिएंट्स मौजूद हैं। इसमें अनियन पाउडर है, गार्लिक पाउडर है, कैशू नट पाउडर है, ऑयल तक इसमें मौजूद है। तो आपको इसमें कुछ भी झंझट लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इस मिक्स को लाना है और कैसे बनाना है ये अभी मैं आपको बता रही हूँ। और ये 50 ग्राम का पैकेट है जिसे एक बार में हम यूज़ करने वाले हैं। प्राइस की अगर हम बात करें तो 40 रुपीज़ का ये पैकेट हमें मार्केट में इजीली किसी भी स्टोर पे मिल जाएगा और रिजल्ट इतना बेहतरीन आएगा कि रेस्टोरेंट जाकर महंगी malai kofta की सब्जी खाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। तो देखिए, जैसा कि इसमें पाउच पे लिखा है वैसे वैसे ही हम इंस्ट्रक्शंस फॉलो करेंगे और फिर आपको बताएंगे कि इसका क्या रिजल्ट आपको मिलेगा। तो जैसा कि पैकेट पे लिखा है, एकदम एक्सप्रेस कुकिंग यहाँ पर होने वाली है, कुछ भी आपको ऐड नहीं करना है। आगे आपको लिखा हुआ दिखाई देगा, just add milk and your tasty malai kofta is ready. तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि आपको इसे बनाना कैसे है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर लेना है आधा कप दूध। जी हाँ, इसमें आधा कप दूध ही फिलहाल मिक्स करने के लिए हमें लेना है। तो दूध कैसा होना चाहिए? बिल्कुल ठंडा होना चाहिए, क्योंकि गरम-गरम दूध में अगर हम इस पाउच को मिलाएंगे तो फिर इसमें लम्स पड़ जाएंगे। तो देखिए, ठंडे दूध में हमने यहाँ पर सारा मिक्सचर ट्रांसफ़र कर दिया है और एक हैंड ब्लेंडर की मदद से इसे अच्छे से फेंट लिया है। तो जैसा कि पैकेट पे लिखा है, आधे कप दूध में ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा और फिर जब बाद में हम इसे पतला करेंगे तो फिर हम इसमें और दूध डालेंगे। तो पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। शाही malai kofta की Recipe यहाँ बनने जा रही है। तो देखिए, सिर्फ इसमें आपको कोफ्ते बनाने की मेहनत करनी पड़ेगी और ये सुंदर सुंदर कोफ्ते हम ऑलरेडी बना चुके हैं। इसकी Recipe आपको मिल जाएगी Tadka With Style पे। तो सिर्फ सर्च करिएगा malai kofta Tadka With Style और ऑथेंटिक Recipe आपको यहाँ मिलने वाली है। इन शॉर्ट मैं आपको बता देती हूँ, ये जो हमने कोफ्ते तैयार किए हैं उसमें हमने डाला है आलू, पनीर और कॉर्नफ्लावर। तीनों को अच्छे से नमक और काली मिर्च डालकर मिक्स करेंगे और ये कोफ्ते आपके तैयार हो जाएंगे। अब इन कोफ्तों को करना है फ्राई और फिर हमारे जो Recipe का प्रोसेस है वो आगे बढ़ाएंगे। तो सबसे पहले तेल यहाँ पर अच्छे से गर्म कर लेंगे, फिर मीडियम लो फ्लेम पर हमारे ये कोफ्तास को ट्रांसफर करेंगे। याद इतना रखना है कि जैसे ही आप ये कोफ्ते डालेंगे उस समय इनको बिल्कुल नहीं छेड़ना है, जब ये थोड़े से पक जाए तभी हम इन्हें हिलाकर फ्राई कर लेंगे। तो चलिए फ्राई करके कोफ्तों को रखते हैं अलग। और क्योंकि आज की Recipe है कि सुहाना मिक्स से आप इंस्टेंट शाही malai kofta बिना किसी झंझट के कैसे बना सकते हैं, तो इनको रखते हैं अलग, दूसरा बैच फ्राई कर लेंगे। पर हम चलते हैं हमारी Recipe पर कि अब हमें ग्रेवी कैसे बनानी है। तो जैसा कि पैकेट पर लिखा है आपको ग्रेवी को डायरेक्ट कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर देना है। तो कोई ऑयल या बटर हम इसमें नहीं डालेंगे, बटर आप चाहें तो बाद में डाल सकते हैं। इसमें लिखा है कि आपको बस इस मिक्स को कढ़ाई में डालना है और लो फ्लेम पर इसे पकाना है। सो फ्रेंड्स, मैंने इसमें आधा कप दूध और डाला है क्योंकि जो कंसिस्टेंसी थी वो इतनी गाढ़ी बनी थी आधे कप दूध से कि मुझे ऐसा लग रहा था चिपक नहीं जाए। तो देखिए इसमें आधा कप दूध डालकर मैंने फिर इसे पकाया है। तो थोड़ा थोड़ा दूध मैं लगातार डाल रही थी, जैसे जैसे मुझे लगा कि बहुत ज़्यादा गाढ़ी ये ग्रेवी हो रही है।
तो इस पूरे
शाही malai kofta को बनाने में मैंने दो से तीन कप दूध का इस्तेमाल करा है। जितना कि उसमें लिखा था उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही ये रहा है। ये देखिए, फिर मुझे लगा तो मैंने इसमें दूध डाला है। तो ये आपको अपने अकॉर्डिंग चेक करना पड़ेगा आपको ग्रेवी कितनी पतली चाहिए। और अब कुछ नहीं करना है, इस मिक्स को हमें लो फ्लेम पर हिलाते हुए चलाना है।
तो इस ग्रेवी में जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो काफ़ी थिक हैं, तो अगर आप इसे हिलाना भूल जाएंगे, इसे ढककर रख देंगे तो ये जलने का डर रहेगा। तो देखिए इतनी पतली कंसिस्टेंसी की मैंने यहाँ रखी है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ मलाई। तो इसमें लिखा है आप सिर्फ बटर डालिए, पर क्योंकि मुझे लग रहा है कि इसमें चिकनाहट नहीं आएगी और ये गाढ़ी होती जा रही है बार बार, तो मैंने यहाँ पर फ्रेश क्रीम इसमें डाली है। आप चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप वर्किंग हैं और कभी आपको इंस्टेंट ये शाही malai kofta या शाही पनीर खाने की इच्छा हो तो ज़रूर से सुहाना का ये रेडीमेड मिक्स आप ट्राई करिएगा और आपको बेहद पसंद आएगा। तो इसमें लिखा था कम से कम 20 से 25 मिनट आपको इसे पकाना है, पर मैंने यहाँ पर इसे सिर्फ 10 मिनट पकाया है क्योंकि अगर हमें इतना टाइम पकाना है तो हम प्याज टमाटर की ग्रेवी ही आराम से बनाकर इतने टाइम में पका सकते हैं। और 10 मिनट बाद अच्छे से पकाने के बाद मैंने इसमें डाली है कसूरी मेथी और गरम मसाला। तो इसमें ये सब नहीं लिखा था, इसमें लिखा था just add butter and your gravy is ready, पर क्योंकि हमें इसे सुपर टेस्टी बनानी है तो ये दो इंग्रीडियंट्स मैंने अपनी तरफ से ऐड करे हैं। तो आप भी एक बार ये ट्राई कर सकते हैं, वाकई खाने में बहुत ही यम्मी थी, रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट इसमें आ रहा था। तो अगर हम रेस्टोरेंट में 250-300 का malai kofta ऑर्डर करते हैं तो एक बार ये फोर्टी रुपीज़ का सुहाना मिक्स आपके ज़रूर काम आएगा, ट्राई करके देखिएगा। और ये हमारी ग्रेवी एकदम तैयार है और यहाँ हमने दो ही कोफ्ते डाले हैं, तो जितना आपको सर्व करना है उतने ही कोफ्ते इसमें लेने हैं और आपको इस ग्रेवी का रिजल्ट बताते हैं। तो टेस्ट में बहुत ही अच्छी थी, पर जैसे कि मैंने कहा कुकिंग मैंने 10 मिनट करी, इसमें लिखा था 20 से 25 मिनट।
और वाकई टेस्ट में घर वालों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। बाकी जो हम malai kofta बनाते हैं, हमें प्याज टमाटर की जो ग्रेवी बनानी पड़ती है उसका प्रोसेस थोड़ा लंबा होता है। तो कभी जल्दबाजी हो, बच्चों के टिफ़िन में अगर डालनी हो तो ये malai kofta आप ज़रूर से ट्राई करिएगा और फिर कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी।
तो ये malai kofta एकदम रेडी है। टेन मिनट्स इसका कुकिंग टाइम जैसे कि मैंने बताया।
फोर्टी रुपीज़ के सुहाना शाही malai kofta मिक्स से हमने चार से पाँच लोगों के लिए malai kofta तैयार कर ली है और आप भी एक बार ट्राई करके देखिएगा। और फिर एक नई Recipe के साथ मिलेंगी यही Tadka With Style पर। टिल then खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए एंड याद रखिएगा life is beautiful. Bye bye.